Lahore ring road southern loop three, इसका आगाज़ Adda Plot Raiwind Road से होता है और आठ किलोमीटर के बाद मुल्तान रोड के ऊपर मराका के मकाम पर इख्तिताम पज़ीर होता। आज की इस वीडियो में मैं आपको मुकम्मल आठ किलोमीटर का Aerial View पेश करूँगा। तो प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होती है कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसे सब्सक्राइब कर दें और साथ में टल्ली का बटन भी ऑन कर दिया करें। तो दोस्तों, Lahore Ring Road के सदर्न लूप थ्री की कुल लंबाई आठ किलोमीटर है। इसकी जो प्रोजेक्ट कॉस्ट आई है वो 16.5 बिलियन आई है। इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट किया है fwo ने। इस पे काम का आगाज़ हुआ 2023 अगस्त में और इसको कंप्लीट किया गया 16 फरवरी 2024 में। ये six lane control access road है। इस पे जो स्पीड अलाउड है वो 100 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से है। पुल के नीचे से जो ट्रैफिक आपको नज़र आ रही है ये मुल्तान रोड है और इसी मराका के पॉइंट से ठोकर नियाज़ बेग चौदह किलोमीटर के फासले पे है और इस इंटरचेंज के आसपास जो आबादियां हैं वो Bahria Town है, Sukhchain, new Lahore city, N F C और इसके अलावा मुल्तान रोड की वो तमाम ट्रैफिक इस रिंग रोड को ज्वाइन कर सकेगी। और इसी तरीके से सदर्न लूप थ्री की ट्रैफिक इसी मकाम पे मुल्तान रोड को ज्वाइन करेगी। इस इंटरचेंज के बारे में कहा जाता है कि ये पंजाब की सबसे बड़ी इंटरचेंज है और पाकिस्तान की सबसे बड़ी जो इंटरचेंज है वो इस्लामाबाद में नाइन्थ एवेन्यू के ऊपर है, पेशावर मोड़ के मकाम पे। और इसके भी आप रैंप लूप्स देख सकते हैं, काफ़ी बड़े एरिए में फैले हुए हैं। इसकी वजह आप मेन मुल्तान रोड है, ये N five G T road भी इसे कहते हैं, कौमी शाहराह भी कहा जाता है। ये जो ट्रैफिक आपको मूव करती हुई नज़र आ रही है ये मुल्तान रोड की ही है और इसी मकाम से, मराका के मकाम से, इसी इंटरचेंज से आगाज़ होता है SL3 का, या आप इसे कह सकते हैं कि इसी जगह पे इख्तिताम पज़ीर होता है। और ये जो आप देख रहे हैं ये पुल के नीचे कैनाल रोड है, ये लाहौर की कैनाल गुज़र रही है।
अभी आप देख रहे होंगे कि ये टोल प्लाज़ा आपको नज़र आ रहा है, ये वीरान पड़ा हुआ है। वजह यह है कि ये सदर्न लूप थ्री जो है ये टोल फ्री है, ये आप सफ़र बगैर टोल पे किए कर सकते हैं। और यहीं से जब मराका के मकाम पे स्टार्ट होती है एस एल थ्री, तो सबसे पहले इसका जो सेक्टर आता है वो बहरिया टाउन का ही सेक्टर है, मुल्तान रोड। और इसके बाद जहाँ पे ये इख्तिताम पज़ीर होती है रिंग रोड, बहरिया टाउन का एक ब्लॉक है जिसको जी वी आर फ़ेज़ टू कहा जाता है। और अभी जो आप देख रहे हैं लेफ़्ट साइड पे ये बहरिया टाउन का ओवरसीज़ ब्लॉक है और उसके अपोजिट साइड पे तला ब्लॉक आता है। इस रिंग रोड पे काम का आगाज़ तो दो हज़ार सोलह में ही हो जाना चाहिए था, लेकिन इसके ऊपर बहरिया टाउन ने स्टे ले लिया और वो टू थाउज़ेंड एटीन में वेकेट हुआ, जिसके बाद बुज़दार साहब की गवर्नमेंट आई, लेकिन मुख्तलिफ़ वजूहात की वजह से ये प्रोजेक्ट टू थाउज़ेंड एटीन में स्टार्ट ना हो सका। एस एल थ्री पे काम का आगाज़ अगस्त टू थाउज़ेंड ट्वेंटी थ्री में हुआ। सी एम पंजाब केयर टेकर मोहसिन नकवी ने इसका ओपनिंग की इसकी, और ये रिकॉर्ड सात महीने की मुद्दत में कंप्लीट हुआ। और इसमें जो जो बहरिया टाउन के घर डिमोलिश हुए वो सेवेंटी थ्री घर थे, चार प्लाजा हैं, इसके अलावा भी कुछ स्ट्रक्चर थे जो डिस्टर्ब हुए हैं। ये आप जो व्यू कर रहे हैं ये बहरिया टाउन की ग्रैंड मॉस्क है, काफ़ी अच्छी मस्जिद बनी हुई है। और इस मस्जिद में अगर आएँ तो ऊपर इसके फ्लोर पे मस्जिद के कुरान लाइब्रेरी भी है, बड़े अच्छे नायाब कुरान पढ़े हुए हैं माशाल्लाह, आप इनका व्यू कर सकते हैं। और ये जो आपको मेन बुलेवार्ड नज़र आ रही है बहरिया की ही है। और ये सामने जो सेक्टर है कमर्शियल के बैक साइड पे रफ़ी ब्लॉक है और रफ़ी ब्लॉक की अपोजिट साइड पे ट्यूलिप एक्सटेंशन ब्लॉक है। अब आप देख सकते हैं कि बहरिया को एंट्री और एग्ज़िट भी दे दिया गया। इसके जो ओरिजिनल प्लान में ये एंट्री और एग्ज़िट शामिल नहीं थे, लेकिन ये बहरिया टाउन के रेजिडेंट की बेसिक रिक्वायरमेंट भी है।
ये लेफ़्ट साइड पे यहाँ से आप Bahria Town एग्ज़िट हो सकते हैं और राइट साइड पे एंटर हो सकते हैं। और ये आप देख सकते हैं रुई नाला है जो कि Ring Road के नीचे से गुज़र रहा है। लेफ़्ट साइड पे बहरिया के ही ब्लॉक है। ये ब्लॉक है जी वी आर, इसका फेज़ वन है। और इसी जी वी आर से आप Ring Road को अप्रोच भी कर सकते हैं। इसी तरीके से Ring Road से आप Bahria Town में एंटर भी हो सकते हैं राइट साइड से। इसकी जो टोटल लंबाई है वो SL3 की वो एट किलोमीटर है और जो इसकी स्पीड अलाउड है हंड्रेड किलोमीटर फ़ी घंटा के हिसाब से है। और तो आप ख़ुद अंदाज़ा लगा लें कि ये टोटल जो है आठ किलोमीटर का पैकेज आप पाँच मिनट में बड़ी बआसानी तय कर सकेंगे और इससे लोगों की ज़िंदगी में काफ़ी आसानियाँ भी आ जाएंगी। और पहले जो वो ट्रैफिक है Ring Road की वो Adda Plot Raiwind Road पे आके रुक जाती थी और मुल्तान रोड पे बड़ी मुश्किल से पहुंचती थी। और अब इसके बनने की वजह से रायविंड रोड और मुल्तान रोड के बीच में एक्सेस बड़ी आसान हो गई है। Lahore इस वक्त पौने दो करोड़ की आबादी का शहर है और दुनिया का चौदहवां बड़ा शहर है। इसकी आबादी के के मद्देनज़र रखते हुए इस शहर में ट्रैफिक के लिए Ring Road का होना बहुत ज़रूरी है। और Ring Road तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो गई है, आपने देखा भी है। और इसके साथ मुसलसल जो आप देख सकते हैं ड्रेन दोनों साइड पे चल रहा है, लेकिन एक चीज़ की जो भी कमी रह गई है वो प्लांटेशन है। और अगर इस Ring Road के दोनों अतराफ़ में दरख्त लगा दिए जाएं तो काफ़ी माहौल बेहतर हो सकता है। और दोस्तों इस वक्त हम रायविंड रोड पे पहुंच चुके हैं Adda Plot के ऊपर, और ये काफ़ी बड़ी इंटरचेंज है जो कि पहले की बनी हुई है। और Lahore Ring Road का जो स्टार्ट होता है वो गुलशन रावी से होता है और यहाँ पे इसका पहले इख्तिताम होता था रायविंड रोड के ऊपर। अब SL3 के बनने की वजह से अब रायविंड रोड की जो अप्रोच है वो मुल्तान रोड तक हो गई है।
तो दोस्तों, आज की वीडियो का इख्तिताम हम इसी रायविंड रोड के ऊपर Adda Plot पे करते हैं। अपना और अपने चाहने वालों का ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़, पाकिस्तान ज़िंदाबाद।